ये एक 13 साल की लड़की की कहानी है जो अपनी बॉड़ी में हुए फिजिकल चिंजिस को महसूस करती है और फिर क्या होता है चल ये देखते हैं मूवी की शुरुआत में हम एक आदमी की आवाज को सुनते हैं जो एक लड़की से कह रहा है कि तुम जैसी भी हो खुपसूरत हो बाकि सारी लड़का तुम से जलती हैं क्योंकि तुम उन लड़कें के मुकाबले बहुत तेजी से बड़ी हो रही हो और इस साल तुम्हें उन लड़कें की बोलती ही बंद करनी है और फिर हम उस आर्मी को उस लड़की के पूबिक हेर को रेजर से क्लीन करते हुए देखते हैं और वो कहता है कि अपनी मॉम को इस बार में मत बताना कि मैंने तुम्हारे प्यूबिक हेर शेव की है इस आदमी का नाम है बैरी और लड़की का जजीरा जजीरा बस 13 साल की है और बैरी जजीरा की मॉम का बॉइफ्रेंड है वो बैरी के साथ एक एडल्ट कॉमेडी मुवी द एडल्ट का था तुम्हें अपने वहां शेव करने को जजीरा बैरी के तरफ देखती है और वह समझ जाती है कि ये काम बैरी का है वो जजीरा को उसके रूम में भीजने के बार बैरी बोसके प्यूबिक हेर को शेव करना कोई गलत काम नहीं लगता है नक्ट सीन में हम गेल और जजीरा को एरपूर्ट पर देखते हैं गेल उसे उसके डायर ट्रिफत के पास हच्टन डैने के लिए भीज रही है लेकिन जजीरा नहीं जाना चाहती गेल उससे कहती है कि जिस तरह से तुम अपने बूप सो अफ करती हो परी के लिए मुश्किल है तुम्हें नोटिस ना करना और तुम हमेशा उसके सामने अपने प्यूबिक हेर को डिसकर्स करती रहती हो जजीरा कहती है वो इसलिए क्योंकि पूल में लड़किया उसे च्यूबैका कहकर टीस करती है गेल कहती है मुझे उसका मतलब नहीं पता जजीरा पताती है लेकिन बैरी को पता है और गेल अपना सर पकड़ लेती है उसे समझाती है कि तुम्हें अपनी सीमाएं पता होने चाहिए कि मर्दों के सामने तुम्हें कैसे बिएफ करना चाहिए जजीरा अपने डैड के पास पहुंच जाती है जो नासा में जॉब करता है और मिजाद से काफी कड़क है रास्ते में जजीरा को गाली में नैकट लड़की का पोश्टर दिखता है जिसे वो गौर से देखती है देकिन जैसे ही उसका डैड उसे गूरत उनके घर में उनके नेबस ट्रैविस उसकी वाइफ और उनका बेटा जैक आता है वो सब मिलकर बाते करते हैं और जैक अपने डैड से जजीरा के सान बैडमिंटन खेलने की पनमीशन मांगता है फिर वो दोनों बैडमिंटन खेलती है और कौक जजीरा के बूस्ट पर लग गए हैं घर आका रिफत जैजीरा से कहता है कि उसे कल से जैक की बेबीसिटिंग अब्त कंच के घर जाती है तो जैक नहीं चाहता की जैक बेबीसिटिंग करे और कहते है तूमसे मूसे साल बढ़ी हो जैक को से कम्पनी देने चैक उसे टौवल ह empir को चुढाता है और अंदर देवाद उठकर जैक से कहती है कि तो यह सब नहीं पड़ सकते जैक कहता है मेरा जो मन करेगा मैं वो करूँगा और फिर से उसे और उसके डाट को टौवल हेड कहकर चिडाता है जिसका जजीरा कहती है कि उसके डाट अपने सर पर टौवल नहीं पैनते वह क्रिश्चन है और उन्हें एक पैट दिखा कर उसे खरीदने को कहती है इस पर उसका डाट कूछता है कि इसमें क्या खास बात है सेल्सकल कहती है कि यह कंफुटेबल है मेरी बेटी भी यहीं यूज करती है देकिर रिफट कहता है कि वो महंगी है इसलिए तो हम उसे सज़ेस्ट कर रही हो वो नॉर्मल पैट्स लेकर वहां से चला जाता है जजीरा स्कूल में है स्कूल में एक लड़का जजीरा की नाम का मजाग बनाता है और उसके समान को पिखेर देता है वो फर्ष पर गिरे पैट को उठा कर अपने फोर हैड पर चिपका कर हसने लगता है जजीरा बातरूम जाक टिशू पेपर यूज़ करने लगती है क्योंकि उसका पैड लड़कों ने खराब कर दिया था एक टीचर बातरूमें आती है और उसे रोता देख टैमपॉन यूज़ करने को देती है वहां जब उसका डैड रिफट ट्वालेट साफ कर रहा होता है तो उसके अंदर स ट्वालेट ब्लॉक हो गई थी वह जजीरा को घर से निकाल देता है जजीरा अपने माम को फोन करती है और कहती है कि डैड उसे टैमपॉन यूज़ नहीं करने देती है लेकिन उसकी माम भी रिफट की सैट लीती है वहां जैक के घर पर फिर से वही मैगजिन्स पढ़ रही है और ट्रैविश के घर आकर उसके बैक से एक सुरक्षा कवर चुरा लेती है जब वो सोर रही होती है तो उसे अपने डैड और एक औरत की सासों की अवाजी आ रही है वो बाहर जाकर देखती है तो उसका डैड अपनी गर्फरेंड थैना के साथ लगा होता है फिर वो ति मैगजिन्स की वज़ा से उसे सेल्फ प्लैजर मिलता है ट्रैविश उसे वहां से भगा देता है ट्रैविश उसके घर के बार मैगजिन्स रखकर चला जाता है जैक और जजीरा विड़ो से देखते हैं कि हनिमून कपल वापस आ गया है वो उनके घर अपनी कौक लेने जात लेकिन वह फ्रेंच में होता है जजीरा कहती है कि उसे फ्रेंच नहीं आती फिर वह स्कूल जाती है टीचए उस लेटर को एक स्टुडेंट से सब के सामने पढ़ने को कहती है जिसके बाद सारे स्टुडेंट उसका मजा उड़ाने लगते हैं जिसमें ठौमस नाम का लेकिन फिर वो बेकाबू हो जाता है और जजीरा को देखकर उसके अर्मान जाग जाती है और जब अपने हाथों में बलड देखता है तो घबरा के वहाँ से भाग जाता है जजीरा उसे रोखती है लेकिन वो नहीं रोखता जजीरा बाद रुमा कर अपने अंडर गार्मेंट्स को साफ करदी है और डश्ट बीन में डाल देती है वो थूमस के घर पर निनर पर आती है और थूमस के पैरंट्स उन्हें अकिला छोड़का सोने चले जाती है उसके डाध उसे ये सब चीज़े यूस नहीं करने देते जजिरे का डाध उसे लेने आ जाता है और जिझिरा को थॉमस्से मिलने से मना करता है क्योंकि वह काला है अगले दें95 मたना जजीरा को टैमपॉन और रेसल ला कर देता है और पूसता है तुम कहां कहां शेफ करोगी और उससे पूसता है कि क्या वो उसकी शेफ कर सकता है और अगले पर हम थामस को जजीरा की शेफ करते हुए देखते हैं थामस कहता है तुम कमाल की लग रही हो काम खतम होने के बाद वो उसे किस करता है और वहां से चला जाता है जजीरा अपने डैट के साथ कारडन को साफ कर रही है और ट्रैविश आता है और जजीरा से जैक की दुबारा से बेबिसिटिंग करने को कहता है लेकिं वो मना कर देती है रात में ट्रैविश जजीरा के घर आता है और उसे उसके सार डिनर करने को कहता है वो घर से दूर एक रेस्टरेंट में आते हैं ताकि ट्रैविश को कोई पहचान न सके वेटर को लगता है कि जजीरा ट्रैविश की बेटी है वेटर के जाने के बाद वो ट्रैविश से कहती है कि मैं तुमारी बेटी नहीं हूं गल्फरेंड हूं क्य कि जजीरा किसी और अटकी के साथ मस्ती करें इस पर जजीरा कहती है कि थामस तुमसे कहीं जादा बैटर है क्योंकि वो उसे तब ही चूता है जब वो चाहती है ट्रेविस जेजूरा से शौरी कहते हैं कि अगर उसे पता होता कि drawings जेजिरा ने कभी किसी के साथ कार नहीं किया है तो कभी इसके साथ वो सब नहीं करता वहां मलिना का पती जेजिरा को से दूर रहने को कहती है जिस पर वो फटकश ज़ती है और उसकी माम नहीं है तॉमस जजीरा से मिलने को कहता है लेकिन वो बताती है कि उसके डायर उसे पसंद नहीं करते है इसकूल में तॉमस जजीरा को इक्नोर करता है लेकिन जजीरा उसे बात करने के कोशिश करती है और Thomas कहता है कि वो उसके साथ कांट करना चाता है वो मान जाती है और दोने शुरू हो जाते है लेकिन जाजीरा इन जोईनेगर थी तौमस का काम हो जाता है और हो कहता है कि उसे एक मर्थ की तरह फिल हो रहा है घराकर रिफट बताता है कि उसकी कार के नीचे एक बिल्ली आगी थी और वो बिल्ली जैक की थी रिफत उस बिल्ली को फ्रीजर में रख देता है और सुभा किसी डश्ट बीन में डालने को कहता है ताकि ट्रैविश को ना लगे कि उसने जान मुझ कर उसकी बिल्ली को मारा है रिफत फिर से अपनी गर्फरेंड के घर चला वाला है जजीरा उसे अंदर बुला लेती है और फिर वो उसे किस करता है और कपड़े उतांडने को कहता है और फिर दोनों इंटिमेट होते हैं सुभा जजीरा को पता चलता है कि ट्रैविश ने उसे जूट बोला था वो इराक नहीं गया है बस वो उसके साथ मज़े करना जाता था वहां रिफत को वो गंदी मैगजिन्स मिल जाती है जो जजीरा का काम तमाम कर देती है रिफत उसे थाइस में पूरे तरह से मारता है घर पहुचकर जजीरा मलीना के घर भाग जाती है और वो उसे रूमे च्छपा देती है और रिफत उसके पीछे पीछे उनके घर ले आती है थामस जजीरा के साथ रूम में हैं और अपने साथ सुरक्षक कवशली कर आया है रात में वो इंटिमेट होने लगते हैं लेकिन मलीना को जजीरा के चिलाने की आवाज आती है और वो उसके रूम में आती है और उसी शक होता है कि ये दोनों कांड करने की और उसका सुरक्षा का वर्च इसकी तरफ एक करता है यह सब क्या है यह उनें उनके बातरूम से मिला। वह जजाइरा को अपने सार्चनले को कहता है मलीना का पती बीच में आता है इस पर रिफत कहता है कि बुला लो पूल बनाया था। ट्रैविश को गृफ्ता कर लिया जाता है। थॉमस जजीरा से ट्रैविश से उसके मिस बीहेफ के बारे में बात करता है। बताता है कि वो अब उसके साथ कोई संब्द नहीं बनाना चाहता। लेकिन जजीरा चाहती है कि वो इस रिष्टे को काउंटिन् थी जब मैलिना जसीरा को ट्रैविस से बात करते वे देखती है तो बातचीत को रूपने के लिए बाहर दौरती है और जमीन पर गिर जाती है जिससे उसका खून बैठता है और उसे पेंच शुरू हो जाते हैं हास्पिटल में रिफत को जजीरा ने डिलीवधी रूम में मैल प्रशी को जनम देते वे देखती है और यह मूवी यहीं पर खतम हो जाती है